दोस्तों, आपको याद होगा मैंने कुछ दिन पहले अरविंद केजरीवाल के दो अलग-अलग बयान आपको सुनाए थे कांग्रेस को लेकर। पहले बयान में उन्होंने गुजरात में कहा था कि कांग्रेस के सवालों को अब सीरियसली लेने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो पार्टी खत्म हो चुकी है। दूसरा, उन्होंने एनडीटीवी के कार्यक्रम में कहा था कि कांग्रेस को बर्बाद करने के लिए राहुल गांधी अकेले बहुत हैं, किसी और की ज़रूरत नहीं है। दरअसल उस दिन से मैं सोच रहा था कि आखिरकार केजरीवाल ने इतने बड़े-बड़े दो बयान क्यों दिए। वही केजरीवाल जो कभी कांग्रेस के साथ गठबंधन करना चाहते थे, खास करके 2019 के चुनाव से पहले हरियाणा में, और हमेशा से उन्होंने ये माना भी था केजरीवाल ने कि अगर मोदी को कोई पार्टी विपक्ष को इकट्ठा कर सकती है मोदी के खिलाफ तो वो कांग्रेस है। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ, खास करके पंजाब की जीत के बाद, कि केजरीवाल कांग्रेस के इतने विपरीत, कांग्रेस के इतने अगेंस्ट हो गए। फिर उसके बाद कल ममता बनर्जी का यह बयान पढ़ा जिसमें वो प्रधानमंत्री मोदी को साफ क्लीन चिट दे रही हैं कि उनका सेंट्रल एजेंसी से कोई लेना देना नहीं है, जो भी कार्रवाई होती है बिना उनकी परमिशन के होती है। फिर तीसरा मैंने ट्वीट पढ़ा मायावती का। मायावती ट्वीट में इतने टाइम से शांत रही मायावती, कहीं चुपचाप गुमनाम में रह रही मायावती अचानक कल ट्वीट करती हैं और यूपी की योगी सरकार को निशाना बनाती हैं। उन्होंने मोदी सरकार के खिलाफ कुछ नहीं बोला। दरअसल ये सारे बयान एक्चुअल में क्यों आने लगे हैं अचानक से? ये लोग कोई मोदी की प्रेज करने लगा है, कोई कांग्रेस को बुरा कहने लगा है, तो कोई शांत रह के या चुपचाप से इशारों इशारों में प्रधानमंत्री मोदी की तरफ तारीफ ही कर रहा है। आखिर ये अचानक से ऐसा क्यों हुआ, ये मैं सोचने पे थोड़ा मजबूर था और समझ नहीं आ रहा था कि आखिर क्या इसके पीछे की कहानी है, तो मैं रिसर्च करने की कोशिश कर रहा था। तभी आज कांग्रेस का एक बयान सामने आया और चीज़ें काफ़ी हद तक समझ आने लगी। कांग्रेस का मैं वो बयान सुनाऊं उससे पहले मैं आपको बता दूं, नमस्कार, मेरा नाम है pradeep chauhan और आप देख रहे हैं मेरा चैनल KhabarHaat। बात समझनी है तो पूरी सुननी होगी और उसके लिए आपको मेरा चैनल सब्सक्राइब भी करना होगा। जी हाँ, सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। बात अब आ रही थी कि आखिरकार इन दलों को इतना कांग्रेस के विरुद्ध जहर उगलने की क्या ज़रूरत पड़ी और मोदी की तारीफ करने की क्या ज़रूरत पड़ गई। पहले आप जरा वो कांग्रेस का बयान सुन लीजिए आज का जयराम रमेश का, फिर मैं आपको इसके बाद आगे बताता हूँ।
From October 31st, there will be Bharat Jodo Yatra Orissa. On the 1st of November, there will be Bharat Jodo Yatra in Assam. And on the 28th of December, Bharat Jodo Yatra West Bengal will start from Sundarbans, which is in the southern tip of West Bengal, to Siliguri, which is in the northern tip of West Bengal. Similar Bharat Jodo Yatra in Bihar, Jharkhand and UP will be announced very soon. Next year, it is possible that we will have a west to east yatra from Gujarat to Arunachal Pradesh.
जी हाँ, आपने सुना जयराम रमेश का ये बयान कि जो कांग्रेस की दरअसल ये सारी जड़ भारत जोड़ो यात्रा जो कांग्रेस की चल रही है उसके साथ जुड़ी हुई है। जयराम रमेश ने साफ कहा कि जिन, जो स्टेट इस यात्रा में नहीं आ रहे हैं वहाँ पर अलग से भारत जोड़ो यात्रा की जाएगी। उसमें बिहार भी है, वेस्ट बंगाल भी है, झारखंड भी है, उड़ीसा भी है और दूसरे स्टेट भी है, असम भी है। दरअसल इन नेताओं की जो खलबली मची है इन क्षेत्रीय दलों में, इन छोटे दलों में, ये वजह दरअसल कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा ही है और भारत जोड़ो यात्रा को जो अभी रिस्पांस मिल रहा है वो वजह है इन इस खलबली की सबसे बड़ी। अब आप सोच रहे होंगे कि इस यात्रा से तो बीजेपी को परेशान होना चाहिए, इन दलों को परेशान होने की क्या ज़रूरत है। सही बात है, दरअसल परेशान तो बीजेपी है और वो मैं पिछले कई प्रोग्रामों से आपको बता चुका हूँ जिस तरह से बीजेपी इस यात्रा पे हमला कर रही है उसको लेकर साफ लगता है कि बीजेपी काफ़ी परेशान है और जिसका ताज़ा उदाहरण आज की संबित पात्रा का ये ट्वीट है। जी हाँ, देखिए, एक छोटी सी बच्ची जो मुस्लिम पहनावे में है वो राहुल गांधी के साथ हाथ पकड़ के चल रही है। फोटो राहुल गांधी के और उस पर संबित मात्रा, संबित पात्रा जो है वो धर्म को बीच में लाते हैं, धर्म की राजनीति को बीच में ला रहे हैं। ये दरअसल हो सकता है सोच अकेले संबित पात्रा की है, मैं ये नहीं कहता कि ये सोच पूरी बीजेपी की हो सकती है, अकेले संबित पात्रा की भी हो सकती है, लेकिन वो राष्ट्रीय प्रवक्ता है, वो जो बात कहते हैं वो सीधी बीजेपी से जुड़ती है। इस फोटो को इस तरह से ट्वीट करना और उस पर ये लिखना, ये दर्शाता है कि बीजेपी दरअसल माने या ना माने भारत जोड़ो यात्रा से परेशान तो ज़रूर हो गई है। उसे लग रहा है कि अभी तो चलिए नॉन बीजेपी स्टेट में ये यात्रा चल रही है, लेकिन जब हिंदी बेल्ट में आएगी और बीजेपी के गढ़ में आएगी तब अगर इस यात्रा को यही रिस्पांस मिला तो फिर बीजेपी के लिए ये अच्छी खबर नहीं होगी, क्योंकि पहले ही बीजेपी ये मान चुकी है कि उत्तर भारत में खासकर हिंदी बेल्ट में अब बीजेपी अपने चरम पर पहुंच गई है। 2019 उसका चरम था, अब उसका उन स्टेट में नीचे आना तय है और इसलिए अब वो दक्षिण की तरफ जाएगी। जी हाँ, बीजेपी की ये गेम क्या है और कांग्रेस की भारत जोड़ो यात्रा से इसका क्या तालमेल है, ये मैं किसी और प्रोग्राम में आपको बताऊंगा। एक बहुत सही कड़ी है जो आपस में जुड़ती है, लेकिन आज बात इन दलों की करते हैं जो मोदी प्रेम और कांग्रेस नफरत पे फिलहाल आज का जो हम हमारी बातचीत है। अब ये बीजेपी की बात रही परेशान होने की। अब एक क्षेत्रीय दल, खास करके ऐसे दल जिनको मैंने नाम दिया है पलटू, जी हाँ, पलटू पार्टियां हैं, इनकी परेशानी का सबसे बड़ा कारण ये है कि हम आप सब जानते हैं कि ये जितने भी ये क्षेत्रीय दल हैं जो आप बड़े बड़े दल बन गए हैं, अपने आप को नंबर टू पार्टी बता रहे हैं, मोदी को टक्कर देने की सोच रहे हैं, दरअसल ये सारे दल जितने भी उगे हैं ये ज़मीन कांग्रेस की रही है। जी हाँ, ये कांग्रेस की ज़मीनों पे इन्होंने अपना घर बनाया है। आप जानते हैं बीजेपी का कोई वोट नहीं था, जो बीजेपी का कंसोलिडेट वोट था वो हमेशा बीजेपी के साथ ही रहा है। लेकिन इन दलों की जो राजनीति हुई है, ये दल जो उभरे हैं, ये सब के सब दल कांग्रेस के वोट पर उधले उभरे हैं। वेस्ट बंगाल में ममता बनर्जी ने सीपीएम को जब टक्कर दी तो वो कांग्रेस के वोट पे ऊपर उठी। दिल्ली में जो बीजेपी का वोट है वो जस का तस रहा। अरविंद केजरीवाल जब उठे तो कांग्रेस का वोट खाया उन्होंने। पंजाब में जो जीत मिली वो कांग्रेस के वोट पे मिली। उसके अलावा मायावती की बात की जाए, मायावती जब कांशीराम ने जब बहुजन समाज पार्टी बनाई थी तो उनके पास जो वोट गया था वो वोट किसका था? वो दरअसल कांग्रेस का वोट हुआ करता था। जी हाँ, वो वोट है दलित मुस्लिम समुदाय वोट। अब इन तीनों पार्टियों को यही डर सताने लगा है दरअसल में कि अगर ये भारत यात्रा इसी तरह से कामयाब होती रही, अगर कांग्रेस कहीं खुदा ना खास्ता रिवाइव हो गई और कांग्रेस कहीं 2024 में, फिर कह रहा हूं मैं कि कांग्रेस अगर सत्ता में आने की सोच रही है तो ये अभी मुमकिन नहीं है, लेकिन अगर कांग्रेस कहीं 100 से ऊपर का आंकड़ा पार कर गई, 100 से ऊपर का आंकड़ा पार कर गई तो बीजेपी को भी तो नुकसान होगा ही होगा, लेकिन इन दलों को भी नुकसान होगा, क्योंकि कांग्रेस का ट्रेडिशनल वोट जो छिटक के इनके साथ चला गया था, इनको ये डर है कि कहीं वो वोट वापस ना चला जाए। ममता बनर्जी को सबसे बड़ा डर है कि उससे अच्छा तो बीजेपी को का आमना सामना करना ज़्यादा बेटर है, क्योंकि बीजेपी के साथ हिंदू वोट है। बीजेपी का सामना करने के लिए ममता बनर्जी को अपने पास चाहिए दलित मुस्लिम वोट, मुस्लिम वोट खास करके। और अगर कहीं वेस्ट बंगाल में कांग्रेस दोबारा ऊपर आ गई तो वो मुस्लिम वोट उनसे छिटक के कांग्रेस को चला जाएगा, जो कि ममता बनर्जी की ज़मीन हिला देगा। इसलिए ममता बनर्जी के लिए आज की डेट में ज़्यादा अच्छा यह है कि वो बीजेपी से लड़े और कांग्रेस को जितना दबा के रख सके उतना दबाए। इसलिए उनका मोदी प्रेम यहाँ जो अभी जो मोदी के लिए प्रेज, प्रधानमंत्री मोदी के लिए उन्होंने तारीफ़ें की, वो दिख वो सामने दिखाई दिया।
अब दूसरी तरफ बात मायावती की, 2019 के चुनाव में शांत, उसके बाद यूपी चुनाव में शांत, कहीं नहीं दिख रही। अचानक से ममता बनर्जी के बाद उनमें भी, उनको भी ध्यान आया कि हम भी एक पार्टी हैं। तब उनको ये शायद रियलाइज़ हुआ होगा कि 2019 के चुनाव में अगर आप वोटर के हिसाब से, वोटिंग के हिसाब से पार्टीज़ देखें तो बीजेपी के बाद कांग्रेस थी, तो कांग्रेस के बाद बीएसपी थी जिसको टोटल वोट सबसे ज़्यादा मिला था। उसके बावजूद भी यूपी चुनाव में क्यों खामोश रही मायावती इतनी कि अंडा मिला पार्टी को, वो पार्टी जो कभी सरकार में चलाया करती थी यूपी में। ईडी और सीबीआई का डर तो था ही, ये तो सबसे बड़ा डर है, ये ममता बनर्जी के साथ भी है। जी हाँ, मैं यहाँ भी बता दूं कि ममता बनर्जी को ईडी का डर है और उनके भतीजे के गिरफ्तारी का डर तो है ही है, मायावती को भी है। वो तो एक जाना माना फैक्टर है, उस पर ज़्यादा बात करने की ज़रूरत नहीं क्योंकि उस पर बहुत बात हो चुकी है। मैं उसके अलावा जो दूसरा फैक्टर है उस पर बात कर रहा हूँ आज। तो दूसरा फैक्टर मायावती के लिए भी ये है कि मायावती को भी अब ये डर लगने लगा है कि अगर उत्तर प्रदेश में भी कांग्रेस कहीं खड़ी हो गई तो मायावती का वोट बैंक भी खिसक जाएगा। अखिलेश यादव समाजवादी पार्टी ने अपना वोट बैंक कायम रखा है, ये अभी उन्होंने उत्तर प्रदेश चुनाव में दिखाया। कम ज़्यादा होता है लेकिन मोटे तौर पे वो अपना वोट बैंक बचाने में कामयाब हो रही है वो पार्टी। तो वोट बैंक जो बीजेपी की तरफ गया वो किसका गया था? मायावती का। मायावती के पास वोट बैंक किसका आया था? कांग्रेस का। तो अगर वो वोट बैंक वापस कहीं कांग्रेस के पास चला गया तो मायावती की एग्जिस्टेंस खतरे में पड़ जाएगी। मायावती की पार्टी शायद अगर लोकसभा चुनाव में भी खाता ना खोल पाई तो बहुत मुश्किल हो जाएगा मायावती के लिए पार्टी को सर्वाइव करना। इसलिए मायावती के लिए ज़रूरी है कि वो मोदी जी की इनडायरेक्टली तारीफ करें। वो तारीफ कैसे करी? योगी जी को टारगेट करके। योगी आदित्यनाथ की सरकार को टारगेट कीजिए, मोदी जी की तारीफ अपने आप हो जाती है, क्योंकि सबको मालूम है कि प्रधानमंत्री मोदी और योगी आदित्यनाथ एक पेज पर नहीं है, दोनों बिल्कुल जुदा हैं। इसलिए वो उठ खड़ी हुई हैं योगी आदित्यनाथ की सरकार के खिलाफ। तीसरी बात, अब अरविंद केजरीवाल। अरविंद केजरीवाल को आपको याद होगा, कभी गूगल पे सर्च कीजिएगा कि शीला दीक्षित का एक बहुत पुराना इंटरव्यू है, उन्होंने कहा था कि अरविंद केजरीवाल को उन्होंने लाइटली नहीं लिया था, लेकिन उन्हें लगता था कि दिल्ली की जनता समझदार है, ये वो मुफ्त की योजनाओं में के लालच में नहीं पड़ेगी, इसलिए उन्होंने अरविंद केजरीवाल को इतना सीरियस थ्रेट नहीं माना था पॉलिटिकली, लेकिन नुकसान हुआ उसका। किसका वोट गया? कांग्रेस का। बीजेपी का वोट कैसे बचा रहा वो आपने लोकसभा चुनाव में देखा। कांग्रेस को लोकसभा चुनाव में भी कुछ नहीं मिला। तो इसका मतलब बीजेपी ने तो अपना वोट बचाया है, तो वोट अरविंद केजरीवाल के पास किसका जा रहा है? कांग्रेस का।
इसलिए अरविंद केजरीवाल को डर सता रहा है। और ऊपर से पंजाब में जब उन्हें कामयाबी मिली, मैं आपको बताता हूँ, मैंने तकरीबन 10-12 साल पंजाब में काम किया। चुनाव से तकरीबन छः महीने पहले तक साफ लग रहा था कि कांग्रेस पंजाब में रिपीट कर सकती है। जी हाँ, पंजाब में रिपीट करने की पूरी संभावना थी। वो कांग्रेस की अपनी गलती की वजह से वहाँ पर सरकार कांग्रेस की गई, अपनी गलती की वजह से। उसमें कांग्रेस को ये करना चाहिए था कि अमरिंदर सिंह को जहाँ इतना टेन्योर दे दिया था, पूरा टेन्योर दे देते और चुनाव में अमरिंदर सिंह की जगह फिर किसी और चेहरे को अगले मुख्यमंत्री के तौर पे प्रोजेक्ट करते हैं। लेकिन एक ठोको महाशय के महा चक्कर में कांग्रेस ने अपनी लुटिया डुबो दी पंजाब में। उसके चक्कर में आपने पूरी सरकार उथल पुथल कर दी, पूरा संगठन उथल पुथल कर दिया। अंत में हुआ क्या, ठोको साहब जेल में गए। जिसको आपने ट्रंप कार्ड कह के मुख्यमंत्री बनाया, वो आजकल सुना है कनाडा या कैलिफोर्निया में बैठे हैं, वहाँ की सिटीजन लेने के चक्कर में हैं। और पार्टी कहाँ है? पार्टी का डब्बा गोल। सरकार किसके हाथ में? आम आदमी पार्टी भगवंत मान के हाथ में। ये किसने दिए? कांग्रेस ने अपने वोट यूं दिए आम आदमी पार्टी को। लेकिन अगर कांग्रेस कहीं रिवाइव कर जाए फिर 2024 से पहले, क्योंकि पंजाब के विधानसभा चुनाव तो लेट होंगे, लेकिन उससे पहले 2024 है, तेरह सीटें हैं पंजाब में। अगर कहीं कांग्रेस रिवाइव कर गई और वो कांग्रेस ने अच्छा परफॉर्म कर दिया 2024 में पंजाब में, तो आम आदमी पार्टी का जो सपना है केजरीवाल का कि मोदी का अल्टरनेट बनने का, वो सपना बिल्कुल अधूरा रह जाएगा। वैसे भी ये तीनों नेता, जिन नेताओं की बात मैं कर रहा हूँ, ये पलटू नेता हैं, हमेशा पलटते हैं। आपको याद है, अगर ममता बनर्जी से शुरू करें, किसी वक्त अटल बिहारी वाजपेयी सरकार में मंत्री रही, बीजेपी की पुरानी सहयोगी रही, अचानक से पलटी और अब कह रही हैं कि प्रधानमंत्री मोदी बेकसूर हैं, उनका इन सेंट्रल एजेंसी से कोई लेना देना नहीं है। वो याद है, यही प्रधानमंत्री मोदी थे जिन्होंने बंगाल में आकर कहा था, दीदी ओ दीदी। अब आप क्लीन चिट दे रही हैं उनको, ये आपकी सोच है। लेकिन आपने पिछले अपने हर बार आपने हर छः महीने, आठ महीने, साल में, दो साल में ममता बनर्जी पलटती रहती हैं, कोई नई बात नहीं है। इसी तरह अरविंद केजरीवाल, जैसे मैंने पहले कहा, आपको मैंने पुराने हेडलाइंस भी दिखाए, फिर देखिए वो कभी कांग्रेस के साथ अलायंस करना चाहते थे, कांग्रेस के साथ जुड़ना चाहते थे। यानी मनी, मैं कहता हूँ पंजाब इलेक्शन से पहले तक केजरीवाल का ये प्लान था कि गुजरात में कांग्रेस और वो मिलकर लड़ें तो बीजेपी को टक्कर दे सकते हैं, लेकिन पंजाब में मिली अचानक सफलता और ऊपर से प्रधानमंत्री मोदी सरकार ने मनीष सिसोदिया पे केस करके और दूसरे और नेताओं पे केस करके और मौका दे दिया केजरीवाल को। तब केजरीवाल को लगता है कि एकमेव वही हैं जो मोदी को टक्कर दे सकते हैं।
मायावती कभी अखिलेश के साथ, कभी कांग्रेस के साथ, कभी बीजेपी के साथ, उनका तो वैसे ही कोई भरोसा नहीं कर सकते। तो इन पलटुओं के फिर पलटने की वजह मैं आपको समझाना चाहता था, वो मैंने बताई कि इन पलटुओं के फिर पलटने की वजह है राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा। पता नहीं यह यात्रा कितनी कामयाब होती है या नहीं होती है या जो भी इसका रिजल्ट रहता है, लेकिन कांग्रेस ने जो आज प्लान बताया, जिस तरह से इस भारत यात्रा के साथ साथ, भारत जोड़ो यात्रा के साथ साथ अलग अलग स्टेट में अलग अलग यात्रा, फिर अगले साल गुजरात से लेकर नॉर्थ ईस्ट की तरफ से तरफ को एक यात्रा जो चलाने की बात पार्टी कह रही है, तो ये मान के चलिए कि पार्टी ने आज भी साफ कहा है कि ये सारा निशान, हमारा निशाना 2024 है। ये यात्रा सद्भावना के साथ कांग्रेस पार्टी को खड़ा करने की यात्रा है, कांग्रेस को जोड़ने की यात्रा है। अब इस सब के बीच एक और चीज़ कांग्रेस ने जो बिल्कुल साफ कर दी है, आज जयराम रमेश की प्रेस कॉन्फ्रेंस में साफ दो चीज़ें मुझे बिल्कुल साफ स्पष्ट दिखाई दी। वो एक ये है कि जिसको जाना है जाए, अब कांग्रेस ने परवाह करना छोड़ दिया है, जिसको जाना है वो जाए। जयराम रमेश का कहना था कि एक नेता जाता है उसकी जगह 20 युवा नेता उसका जगह भरने के लिए तैयार हैं। इसका मतलब साफ है कि पार्टी अब युवा चेहरों, युवा तुर्कों के सहारे आगे बढ़ना चाहती है। वो चाहती हैं कि ये ओल्ड गार्ड जाएं ताकि नए लोग आएं और नए लोगों को रिस्पॉन्सिबिलिटी दी जाए। दूसरी बात जो जयराम रमेश ने ये साफ कही, जो मैं पहले ही बता चुका हूँ कि ये सारी यात्रा कांग्रेस के रिवाइवल की है, कांग्रेस को खड़ा करने की है। इस पे कोई दो राय नहीं, कोई दो दो मत नहीं है कि ये सारा जो तामझाम है, ये सारी जो यात्रा है 2024 के मद्देनज़र है और निशाना वहीं पर है। अब बात रही अध्यक्ष बनने की, तो अध्यक्ष कोई भी बने ये तो तय है कि अब चाहे शशि थरूर बने चाहे अशोक गहलोत बने, हालांकि जानते हैं कि अगर अशोक गहलोत और शशि थरूर की फाइट होगी तो जीत अशोक गहलोत की ही होगी, लेकिन अगर अशोक गहलोत की जगह कोई और भी बन जाता है तो भी ये तय है कि 2024 लड़ा राहुल गांधी की चेहरे पे ही जाएगा। जी हाँ, राहुल गांधी का चेहरा ही होगा मोदी के सामने 2024 में, ये बात तय है। और विपक्ष भी जानता है, खास करके अखिलेश यादव, तेजस्वी यादव, केसीआर, ये सब लोग इस तरह, स्टालिन, ये सब जानते हैं कि विपक्ष को अगर जोड़ना है तो वो कांग्रेस की छत्र छाया में ही जोड़ सकता है, वरना नहीं जोड़ सकता। शरद पवार भी काफ़ी हद तक इस बात को मानते हैं। ये लोग शायद कांग्रेस के साथ ही रहेंगे, बाकी ये लोग जो पलटू हैं इनका कोई भरोसा ना इनका भरोसा कांग्रेस को करना चाहिए, ना ही इनका भरोसा बीजेपी को करना चाहिए।
तो ये था मेरा आज का छोटा सा वीडियो। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और लाइक बटन ज़रूर दबा दीजिए कीजिए, हो सके तो शेयर भी कर दीजिए कीजिए। और हाँ, बेल आइकन का बटन ना दबाना भूलना, क्योंकि तभी आपको मेरे नए वीडियो की नोटिफिकेशन मिलेगी। और साथ ही जो कमेंट बॉक्स है उसमें जाकर अपनी राय और सुझाव दीजिए। और कमेंट बॉक्स से याद आया, बहुत सारे लोगों ने मुझे कमेंट किया और कुछ ने डीएम भी किया था कि आप जो है टेलीप्रॉम्प्टर का इस्तेमाल किया कीजिए, तब आपको जो है वो बीच में फंबल या अटकेंगे नहीं। मैंने दोस्तों शुरू में कोशिश की थी कि मैं टेलीप्रॉम्प्टर के ज़रिए वीडियोस बनाऊं। मेरा बहुत छोटा सा चैनल है, बहुत कम छोटे से हमारा परिवार है, बहुत छोटे से परिवार के सदस्य भी मेरे साथ जुड़े हैं। मैंने कोशिश की थी, लेकिन मुझे ये महसूस हुआ, बीइंग अ जर्नलिस्ट 25 साल से मैं पत्रकारिता 25 साल हो गए करते करते, मैं टेलीप्रॉम्प्टर के साथ कंफर्टेबल नहीं हूँ। जो बात अभी मैंने आपके साथ जिस तरह से मैं दिल से कर रहा हूँ, वो बात टेलीप्रॉम्प्टर के ज़रिए मुझसे नहीं हो पाती, इसलिए मैं टेलीप्रॉम्प्टर इस्तेमाल नहीं करता। और अगर जो मेरा फंबल है या अटकना है, हो सके तो उसके लिए मुझे क्षमा कीजिएगा और वक्त के साथ शायद ये सारी चीज़ें दूर हो जाएंगी। नमस्कार।